जितने या बेठे और जितने आस्ता चेनल पर सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर कथा श्रबन करना जितने मोबाईलों पर देख रहे हैं प्रयास करना बैसाक के महिने में मिट्टी के पात्र में जो रातरी भर जल रखा हो मिट्टी के पात्र में अगर आपके प जार्टोश करें यह की भात पोड़े के पात्रे का अपनें घर प्रतेक व्यक्ति का सफपर्ष करा लगा उस मिग्टी के पात्र के जयकों ताउले पीड़े के अलिचा और शंक्र भगवान करक नंद कैश्वर महादेव के नाम से सब्सक्राय कृथ कुंद कश्रमा कभी जीवन में पीछे पलट कर देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी आप उन्नती की सीड़ी की और बढ़ते चले जाए बेसाक महिने में मट्टी के पात्र का जल भगवन शंकर को समर्पित होना चाहिए उसका सुख हमारे जीवन कोई खानन नहीं फल पर दाला लागा जाले पढ़ने लगा रात को आपों में जलन दोने वड़ी रात को ने नहीं आ रही में तो बेसाक के महिने में जो दुरबा उती है जहांपर शुकसुंदरी का इस्थान होता है अशुक सुंधरी के इस्ठान गर्ट उस दूरवा को रख़़ॅ और कुंद किश्षर महां देख विसास के महीने में कोई भी दिन वार आप एसास के महीने में कर सकते हूं विस दुर्वा को लेकर आऊ लगवट 20-30 दुर्वा लेकर लेकर सुबहा सुबहा कुंद कैश्वर महा देव का नाम लेकर उसको खाना प्रारम कर देजे एक दुरवा रोच खाऊ जो पत्री है या नेतरों में तकलिव है या औए ना पोई कोई खाने की जूरत नींपड़ेगी नीद अतने आपना ज़ाईगी और बेचे निख सुनरी वाली जगां पर दुरवां कुन से महादे हो कुण्द कई शुक्त क्या है तो क्या कहा हमारा जी बगवान शिवकति एरी पारवती एक हजार अश्मेक यग्यमें अगनी कुंद के अंदर पूनाहूती पर जो गोला समर्पित किया जाता है और एक बेल एक बिला बेसाथ महिने में जो मुझे समर्पित कर देता है उसको एक हजार अश्मेक यग्यक पुन नफल राप्त हो जाता है मात्रा एक बेल कि बहुत अच्छे से समझना महारग फिर समझ लीजिए केवल सारे शिविलिंग में एक नरवदेश्च्वर महादेवे से होते हैं जिन पर कुछी भी चड़ाओगे तुम खा सकते बगवान को अगर भोब लगाया तो तुमने का लिया फगवान के शिविलिंग को अगर कोई बस तूर्टाच हो गई तो तुम पासकते हो निखाई हो चूरमा हो लट्टू हो बेड़ा हो घुलाब जामुनो इमर्ती भजिया पकोड़ा फाल पूरूट जो भी होगा वो प सकता उसको केवल भेरागी प्यागी इसमे घर छोड़ दिया परिवार छोड़ अपने कविले को चोड़ दिया केवल वही पास सकता ये शुमाहा कुराण की विदेशवर सहीता कर रही है पर शंकर कर रहा है माउमा से मापारवती से मेरा महेश कर रहा है मेरा बाबा बोलेनात मेरा बाबा विश्वनात मेरा तरकाल दर्शी कैलाशी अविनाशी कर रहा है के पारवती एक पीला एक बेल जो मुझे समर्पित करता है और समर्बित करने के वागुस देल की मात्मता देखिए जो बैसाक महीने में बाबा शंकर को जिए चड़ाया जाता है और हजार अश्मेक यक्यका पुण्य फलम प्राप्ते कर लेते हैं मात्रिक फल स्कड़ाता है जेसों इससे पहले जो एकादशी कही है जिसको त्रीविदी एकादशी भी करते हैं एकाद पद्म बुराण में लिखा है और विशनु पुराण में एकादशी के दिन 12 भी पड़ जाए 12 के दिन 13 भी पड़ जाए मतलब 13 और 13 तीन Lesson DAVID इस आठ पड़गाए और उस दिन 13 अएक साथ पड़ जाए और उस दिन 14 अज़ारों और उक्रपन फुर्फार्प्ट हो जाता तुरूा जिन्दद्गी एक चरें चाहि ना चरें और फिर ध्यान देना कोई मर रहा है, कोई तडप रहा है और आपने जीवन में इक हदशी करेज़ुन हो वो कुमब्स एत्तियु सितुरी दी वार्मानलो कोई मर रहा तो आप उसमें अपनी एक एक हदशीरुद्स mejorar अपने पांचस हे सकते लिए आप क्योंकि आपने हज्जारों कर लिए उसका पुर्ण आप किसी को फ्रदान कर सकते हैं आप किसी को देश देख लेख लेए उसी तरह यह पारवती संसार का मनुष्य जब मुझे वो बेल पत्र समर्पित करता है पारवती वो फल जो मुझे चड़ता है फिर में भले नर्वदा के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ चाहे में यमना के जल से निकला हुआ कंकर शंकर क्यों ना हूँ चाहे में सर्यू के जल से निकल हुआ कंकर शंकर क्यों ना हो ए पारवती फिर जो भी शिवलिंग पर वो बेल समर्पित होता है वो बेल उठाकर जीव अपने कारे में ले सकता यह मां उमा से कर उस पेल की महत्वता जानेंगे अब उस बेल को जानने के लिए 32 इसकन पुराण में लिखा हुआ है कि जो बेल महिने में शंकर पुचड़ाया जाता है वह बेल का मंध्यां कर लिए जाका लिया जैए जिस ब्यक्ती को तो बहुत भोजन पचका ही नहीं है पूरा शरीर पाचन के लिए बेकार हो गई ऊस ब्यक्ती को केवल तक के शंकर पर चढ़ेत ediyor शीपन!